सभी बंधुओं को नमस्कार। RBS Classes The परीक्षा गुरु में सभी का स्वागत है। आइए मित्रों, आज के सेशन की शुरुआत करें और आज हमारे सामने महत्वपूर्ण टॉपिक है अशोक के अभिलेखों पर। तो आइए सभी मित्र अशोक के अभिलेखों से संबंधित विभिन्न कोर्सेस में बहुत बड़ा योगदान है, क्योंकि यहाँ से निश्चित तौर से क्वेश्चन आते हैं। तो आइए हम अशोक के अभिलेख को पढ़ें। आप सबसे निवेदन है कि RBS Classes The परीक्षा गुरु चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। तो आइए हम सेशन की शुरुआत करते हैं। हमारा जो टॉपिक है अशोक के अभिलेखों से संबंधित है। तो अभिलेख, अशोक के अभिलेख तीन तरह के अभिलेख अशोक के हैं। एक है बृहद शिलालेख, दूसरा स्तंभ लेख, तीसरा गुहा लेख ना। तीनों पर हम अलग अलग डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले हम कुछ प्रमुख फैक्ट चीजें हैं जिस पर जिस पर डिस्कशन करना अति आवश्यक है। तो जो अशोक का पहला अभिलेख खोजा गया था वह खोजा गया था दिल्ली मेरठ अभिलेख। अशोक का जो पहला अभिलेख खोजा गया था वो दिल्ली मेरठ अभिलेख खोजा गया था। दिल्ली मेरठ अभिलेख खोजकर्ता जो थे वो टी फैन थेलर थे, जिन्होंने क्या किया था, अशोक के अभिलेख को खोजा था। यह परीक्षा के दृष्टिकोण से अति महत्वपूर्ण है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि किसने अशोक के अभिलेख को खोजा, तो खोजने वाले कौन थे? टी फैन थेलर। कब खोजा? 1750 ईस्वी में खोजा गया था ना। यह कौन सा अभिलेख था? तो जो बृहद स्तंभ लेख था जिसे कहा जाता है दिल्ली मेरठ, अर्थात मूल रूप से मेरठ में था। फिरोज तुगलक के समय में इसे दिल्ली स्थापित कराया गया, इसीलिए इसका नाम पड़ गया दिल्ली मेरठ। तो दिल्ली मेरठ का नाम ऐसे पड़ा क्योंकि मूल रूप से यह मेरठ में स्थापित था और फिरोज तुगलक के शासनकाल में जो तुगलक वंश का शासक था उसी के शासनकाल में इसे दिल्ली में स्थापित कराया गया, इसलिए इसका नाम पड़ गया दिल्ली मेरठ अभिलेख। इसको खोजने वाले कौन थे? टीफैन थेलर थे। कब खोजा था? 1750 ईस्वी में इसे खोजा गया था ना। तो खोजा गया पहला अभिलेख कौन सा है अशोक का? तो वह दिल्ली मेरठ अभिलेख है। अब बात आती है कि सबसे पहला पढ़ा जाने वाला अभिलेख कौन था? तो दिल्ली टोपरा था। दिल्ली टोपरा अभिलेख जो है सबसे पहले पढ़ा गया अभिलेख है। तो एक ऐसा अभिलेख है, यह जो है बृहद बृहद स्तंभ लेख है, स्तंभ लेख है, बृहद स्तंभ लेख, बृहद स्तंभ लेख। दूसरा मैंने आपको बताया कि जो पढ़ा जाने वाला पहला अभिलेख था वो दिल्ली टोपरा अभिलेख था। कौन सा? दिल्ली टोपरा अभिलेख। यह मूल रूप से कहां था? यह टोपरा अर्थात हरियाणा में था। हरियाणा, में मूल रूप से हरियाणा में टोपरा में स्थित था। फिरोज तुगलक के समय में इसे कहाँ स्थापित कराया गया? दिल्ली में स्थापित कराया गया, इसलिए इसका नाम पड़ गया दिल्ली टोपरा अभिलेख। मूल रूप से टोपरा में था, फिरोज तुगलक के शासनकाल में इसे फिरोज तुगलक ले जाकर कहाँ स्थापित कराया? दिल्ली में स्थापित कराया। तो यह पढ़ा जाने वाला पहला अभिलेख माना जाता है। पढ़ा किसने था? सर्वप्रथम पढ़ने वाले थे जेम्स प्रिंसेप। तो दिल्ली टोपरा अभिलेख को सबसे पहले पढ़ा इनकी लिपियों को वह थे जेम्स प्रिंसेप। कब पढ़ा? अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में पढ़ा। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने ये पूछा जाता है कि सबसे पढ़ा जाने वाला अशोक का कौन सा अभिलेख है, तो दिल्ली टोपरा। यह कैसा, यह जो बृहद स्तंभ लेख के रूप में जाना जाता है। और इसको पढ़ा किसने था? जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा था। कब पढ़ा था? अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में इसे पढ़ा था। तो ये बातें। अशोक के अभिलेख की भाषा पूछी जाती है तो भाषा कैसी थी? प्राकृत भाषा थी। कौन से? प्राकृत भाषा थी। लिपियों की चर्चा अभी हम कहेंगे तो लिपियों जो थी अर्थात कई लिपियों का प्रयोग किया गया था अशोक के अभिलेखों में। तो कौन कौन सी लिपियां थी, आइए देखते हैं। अशोक की जो लिपियां थी वो ब्राह्मी लिपि में लिखा गया, खरोष्ठी लिपि में लिखा गया, आरमाइक लिपि में लिखा गया और ग्रीक, ग्रीक या इसी को कहा जाता है यूनानी लिपि में। तो अशोक के जो अभिलेख थे उसकी कई लिपियां थी, ब्राह्मी लिपि, खरोष्ठी लिपि, आरमाइक लिपि और ग्रीक लिपि, इतनी लिपियों में लिखा गया था। आ, ब्राह्मी लिपि में भारत में जितने भी अभिलेख मिले हैं वो किस अभिलेख कैसे किस लिपि में मिले हैं, तो ब्राह्मी लिपि में मिले हैं। तो भारत में जितने भी अभिलेख खोजे गए हैं वो किसके हैं? ब्राह्मी लिपि के हैं। खरोष्ठी लिपि जो है अर्थात जो पाकिस्तान के दो अभिलेख मिले हैं, एक शाहबाजगढ़ी और दूसरा मानसेहरा। तो शाहबाजगढ़ी और मानसेहरा जो अभिलेख है किस लिपि में है, तो खरोष्ठी लिपि में है। तो शाहबाजगढ़ी और मानसेहरा जो अभिलेख है यह किस लिपि में है, तो यह जो है खरोष्ठी लिपि में है। तीसरा आरमाइक लिपि, लघमान और तक्षशिला से जो शिलालेख मिले हैं वो कैसे हैं, ये जो है आरमाइक लिपि के हैं। तो आरमाइक लिपि आगे के, उसके आगे के जो अभिलेख है ईरान क्षेत्र के, वो यूनानी लिपि के अर्थात ग्रीक लिपि के खोजे गए हैं। तो ग्रीक लिपि के दो, जैसे कांधार और एक है सेरकुना। कांधार और सेरकुना जो अभिलेख है ये दोनों अशोक के ही अभिलेख हैं। ये दोनों अभिलेख किस भाषा में है? द्विलिपिक है। द्विलिपिक का मतलब अर्थात दो लिपियों में लिखे गए हैं। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा अभिलेख है दो द्विलिपिक भाषिक है, तो द्विलिपिक भाषिक कौन सा है? तो एक कंधार का है, एक सेरकुना का है। ये दोनों ग्रीक और आरमाइक लिपि में लिखे गए हैं, तो ये इसमें दोनों लिपियां पाई जाती हैं। कहाँ? कंधार और सेरकुना में। तो अशोक के अभिलेख में चार लिपियों का प्रयोग किया गया है। कौन कौन सी? ब्राह्मी लिपि, खरोष्ठी लिपि, आरमाइक लिपि और ग्रीक लिपि। ब्राह्मी लिपि में भारत में जितने भी अभिलेख मिले हैं सब ब्राह्मी लिपि के हैं। खरोष्ठी लिपि के दो अभिलेख मिलते हैं, एक शाहबाजगढ़ी, दूसरा मानसेहरा। आरमाइक लिपि के लघमान और तक्षशिला से जो अभिलेख मिले हैं वो आरमाइक लिपि के मिले हैं। यूनानी लिपि या इसी को कहा जाता है यूनानी लिपि या ग्रीक लिपि इसी को कहा जाता है। और ये कहां से मिले हैं? कंधार और सेरकुना से जो अभिलेख मिले हैं ये आरमाइक और ग्रीक दोनों लिपियों के मिले हैं। तो ये चार लिपियों का प्रयोग हुआ है किसमें? अशोक के अभिलेख में। ठीक है, चलिए आगे। ये क्या है? अशोक के बृहद शिलालेख की चर्चा है। बृहद शिलालेख मतलब कि बड़े बड़े शिलापट्ट पर जो लिपिबद्ध कराया गया उसी को कहा जाता है बृहद शिलालेख। तो बृहद शिलालेख जो बड़े बड़े चट्टानों पर लिखे गए थे उसी को कहा गया बृहद शिलालेख। तो बृहद बड़े बड़े चट्टानों पर जो लिखे गए उसी को कहा गया बृहद शिलालेख। शिला मतलब होता है पत्थर। अशोक के अभिलेख कहां कहां से मिले हैं? मैंने आपको बताया कि अशोक के अभिलेख कितने हैं। एक होता है शिलालेख, दूसरा होता है स्तंभ लेख, तीसरा होता है गुहा लेख। जो शिलालेख होता है दो तरह के मिले हैं, एक बड़े बड़े पत्थरों पर लिखा गया उसे कहा गया कि बृहद शिलालेख, और जो छोटे पत्थरों पर लिखा गया उसे कहा गया लघु शिलालेख। इसी प्रकार जो बड़े बड़े स्तंभों खंभों पर लिखे गए उसे कहा गया बृहद स्तंभ लेख, और जो छोटे खंभों पर लिखा गया उसे कहा गया लघु स्तंभ लेख। और जो गुफाओं अर्थात पहाड़ों को काटकर उनकी दीवालों पर जो लिखा गया लेख उसी को कहा गया गुहा लेख। तो गुहा लेख का मतलब होता है कि पहाड़ को काटकर जो गुफाएं बनाई गई उसकी दीवालों पर जो लेख लिखा गया उसी को कहा गया गुहा लेख के नाम से जाना जाता है। तो अशोक के अभिलेखों में कौन कौन से अभिलेख हैं? शिला बृहद शिलालेख है, स्तंभ लेख है और गुहा लेख है। शिलालेख दो प्रकार का होता है, एक बृहद शिलालेख, दूसरा लघु शिलालेख। बृहद का मतलब होता है बड़ा, अर्थात जो बड़े बड़े शिलापट्टों पर लिखे गए शासनादेश उसी को कहा गया कि बृहद शिलालेख। जो छोटे अर्थात जो बड़े से छोटे शिलालेख हैं, जो छोटे छोटे शिलालेख पट्टों पर लिखे गए उसी को कहा गया लघु शिलालेख। इसी प्रकार बड़े बड़े खंभों पर जो लिखे गए उसी को कहा गया बृहद स्तंभ लेख, और जो छोटे उससे छोटे स्तंभों पर लिखा गया उसी को कहा गया लघु स्तंभ लेख। गुहा लेख मैंने बताया कि पहाड़ की गुफाओं को कटाकर उनकी दीवालों पर जो लेख लिखाया गया था उसी को कहा जाता है गुहा लेख, ठीक है, इन पर हम डिस्कशन करेंगे। तो जो बृहद शिलालेख है, सबसे पहले हम कौन सा पढ़ेंगे? तो बृहद शिलालेख पढ़ेंगे। बृहद शिलालेख कहां से मिले हैं, उसके खोजकर्ता कौन है, कब खोजा गया, इन पर हम भी हम डिस्कशन करेंगे। तो बृहद शिलालेख जो है, जिसपे लेखों की संख्या कितनी है, चौदह, और जो कितने स्थानों से मिले हैं, आठ स्थानों से मिले हैं। तो बृहद शिलालेख जो है वो, वो उस पर लेखों की संख्या कितनी है, तो चौदह है। वह कितने स्थानों से मिला है, तो आठ स्थानों से मिला है। तो लेख आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, बृहद शिलालेख में लेखों की संख्या कितनी है, तो लेखों की संख्या कितनी है, चौदह। कितने स्थानों से मिले हैं, तो आठ स्थानों से मिले हैं। तो आइए आठ स्थान कौन कौन से हैं, पहले हम मैप के थ्रू जानने का प्रयास करते हैं, उसके बाद हम चलते हैं। तो जो बृहद शिलालेख है वो कितने स्थानों से, आठ स्थानों से मिले हैं। आठ स्थान कौन कौन से हैं? यहाँ उड़ीसा के दो स्थान हैं। एक देखिए उड़ीसा के दो स्थान है, एक है जौगढ़ और दूसरा है धौली। ये कहाँ है? उड़ीसा में है, उड़ीसा में। उड़ीसा के दो स्थान हैं, एक है जौगढ़, दूसरा है धौली। दो उड़ीसा के हो गए। एक कलसी है, कलसी मतलब होता है उत्तराखंड, उत्तराखंड कलसी, तो कलसी में है। यहां कहां है? कलसी। कलसी आपको देखिए यहां कलसी देख रहे हैं ना, यहां कलसी। ये कहां है? उत्तराखंड में है, उत्तराखंड, उत्तराखंड में ना, उत्तराखंड में कलसी है। दो जो है वो कहां मिलते हैं? दो जो है पाकिस्तान के क्षेत्र से मिलते हैं। तो दो पाकिस्तान के क्षेत्र से कौन सा, कौन कौन सा है? एक है यहाँ पाकिस्तान क्षेत्र का, यहाँ थोड़ा सा कटा हुआ है, यहाँ आप कह सकते हैं कि पाकिस्तान क्षेत्र के दो हैं। एक है शाहबाजगढ़ी, शाहबाजगढ़ी, और दूसरा है मानसेहरा। क्या है? मानसेहरा। दो अभिलेख पाकिस्तान के हैं। इसके साथ साथ एक जो है गिरिनार है, आपके सामने दिखाई दे रहा है। ये कौन सा है? गिरिनार, गिरनार ना, गिरनार है। ये कहाँ है? गुजरात में, गुजरात, गुजरात में ना, गिरनार कहाँ है? गुजरात में। एक है सोपारा, सोपारा कौन सा है? सोपारा। सोपारा कहाँ है? यह है महाराष्ट्र, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में है ना, सोपारा महाराष्ट्र, थाना जिला महाराष्ट्र में। और ये का है एर्रगुड़ी, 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 एर्रगुड़ी ये कहाँ है? आंध्र प्रदेश। कहाँ है? आंध्र, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश में है। आंध्र प्रदेश का जो कर्नूल जिला है, ये क्या है कि कर्नूल जिले में एर्रगुड़ी है। यहां से क्या मिला है? बृहद शिलालेख मिला है। तो कितने हो गए? आठ हो गए। देखिए दो, तीन, चार, पांच, छह, सात और आठ ना। तीस से बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलता है। एक क्वेश्चन सुनिए कि जौगढ़ कहाँ स्थित है? जौगढ़ शिलालेख मिला है, वह कहाँ स्थित है? तो उड़ीसा में है। इसके साथ साथ दूसरा क्वेश्चन पूछा जाता है, धौली कहाँ है? तो भी उड़ीसा में है। कलसी कहाँ है? तो कलसी देहरादून, देहरादून कहाँ है? उत्तराखंड में ना। इसके साथ साथ मानसेहरा और शाहबाजगढ़ी कहाँ है? तो पाकिस्तान में है। इसके साथ गिरनार कहाँ है? तो गुजरात में है। इसके साथ साथ सोपारा कहाँ है? तो सोपारा जो है वो महाराष्ट्र में है। इसके साथ साथ एर्रगुड़ी कहाँ है? तो दक्षिण भारत में। तो आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाता है, दक्षिण खोजा, दक्षिण से खोजे खोजे जाने वाला बृहद शिलालेख कौन सा है? तो दक्षिण भारत से खोजे जाने वाला बृहद शिलालेख कौन सा है? एर्रगुड़ी है। एर्रगुड़ी कहाँ पड़ता है? तो यह जो है आंध्र प्रदेश का कर्नूल, कुरनूल जो जिला है वहीं से क्या मिला है कि बृहद शिलालेख मिले हैं। तो बृहद शिलालेख कितने स्थानों से मिले हैं? आठ स्थानों से मिले हैं, जिसपे लेखों की संख्या कितनी है? चौदह ना। तो चौदह शिलालेख है। आपके सामने यह दूसरा क्वेश्चन क्या मिलता है? दूसरा क्वेश्चन आपके सामने मिलता है कि कौन कौन से शिलालेख हैं जिस पर लेखों की संख्या पूरी पूरी नहीं मिलती। तो जैसे कि धौली और जौगढ़ है, उस पर लेख संख्या ग्यारह, बारह तथा तेरह नहीं मिलता। कौन सा? धौली और जौगढ़, धौली और जौगढ़, जौगढ़, धौली और जौगढ़, ये दोनों शिलालेख है जिस पर लेख संख्या ग्यारह, बारह और तेरह नहीं मिलता। अर्थात इस पर लेख संख्या ग्यारह, बारह, तेरह नहीं मिलता। किस पर? कि जो धौली और जौगढ़ है, तो धौली और जौगढ़ से लेख संख्या ग्यारह, बारह और तेरह नहीं मिलता ना। जबकि जो शाहबाजगढ़ी है इससे लेख संख्या ग्यारह और बारह नहीं मिलती ना। तो इसके स्थान पर क्या किया गया है? दो पृथक कलिंग शिलालेख की रचना हुई है। तो दो पृथक कलिंग शिलालेख किस पर बने हैं? इसी जौगढ़ और धौली पर बने हैं। तो शाहबाजगढ़ी से लेख संख्या ग्यारह बारह नहीं मिलता, जबकि जौगढ़ तथा धौली से लेख संख्या ग्यारह बारह तेरह नहीं मिलता। यह इसके स्थान पर कैसे दो पृथक कलिंग शिलालेख का निर्माण हुआ है ना। तो ये सब प्रमुख चीजें हैं। आइए देखते हैं कब खोजा गया।
तो कब खोजा गया? जो गिरनार शिलालेख है यह सबसे सुरक्षित दशा में जो अभिलेख है वो कौन सा माना जाता है कि गिरनार शिलालेख। तो गिरनार शिलालेख सबसे सुरक्षित, सबसे सुरक्षित शिलालेख जो है वो कौन सा है? गिरनार शिलालेख सबसे सुरक्षित शिलालेख है। यह कहाँ है? तो यह गुजरात का जो जूनागढ़ है अब जिला है वहीं पर ये कौन सा है? गिरनार है। इसके खोजकर्ता आपसे कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि खोजकर्ता कौन है, तो इसके खोज करता जो है कर्नल टाड माने जाते हैं। कब खोजा गया था? 1822 ईस्वी में इसे खोजा गया था। तो गिरनार शिलालेख को खोजने वाले कौन थे? कर्नल टाड थे। कब खोजा गया था? 1822 ईस्वी में खोजा गया था। तो 1822 ईस्वी में खोजा जाने वाला कौन सा? गिरनार बृहद शिलालेख था। यह सबसे सुरक्षित अवस्था में मिला है। ठीक है, दूसरा शाहबाजगढ़ी ना, शाहबाजगढ़ी कहाँ है? पाकिस्तान का जो पेशावर जिला है वहीं से शाहबाजगढ़ी मिला है। इसके खोजकर्ता कौन है? तो इसके खोज करना करता जो माने जाते हैं वो जनरल कोर्ट माने जाते हैं। कोर्ट कब खोजा गया था? 1836 ईस्वी में खोजा गया था। तो कौन सा शाहबाजगढ़ी शिलालेख को खोजने वाले कौन थे? तो जनरल कोर्ट थे। कब खोजे थे? 1836 ईस्वी में खोजे थे। तो ये शाहबाजगढ़ी जो है वो कहाँ है? पेशावर में है, पाकिस्तान में। खोजकर्ता कौन है? तो खोजकर्ता जो है जनरल कोर्ट माने जाते हैं। कब खोजा गया था? तो 1836 ईस्वी में इसे खोजा गया था। ठीक है, आगे देखते हैं। इसी प्रकार धौली के कब खोजा गया? धौली कहाँ है? तो धौली मुख्य रूप से कहाँ है? तो धौली मुख्य रूप से, यह धौली जो है मुख्य रूप से कहाँ है? तो धौली उड़ीसा का पुरी जो जिला है वो धौली है। तो जो उड़ीसा का पुरी जिला है, पुरी जिला, उड़ीसा का जो पुरी जिला है वही क्या है? धौली। इसके खोजकर्ता कौन है? तो इसके खोजकर्ता कीटो माने जाते हैं। कब खोजा गया था? तो कब खोजा गया था? 1837 ईस्वी में खोजा गया था। तो कीटो ने इसकी खोज की थी। कब खोज की थी? 1837 ईस्वी में खोज की थी। सब बृहद शिलालेख की चर्चा हो रही है, कब खोजा गया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है आपके सामने, जो आपके सामने। जौगढ़ कहाँ है? जौगढ़ जो है वो गंजाम जिला में है। गंजाम जिला अर्थात उड़ीसा में ये भी है। इसके खोजकर्ता कौन है? तो इसके खोजकर्ता वाल्टर एलियट है। वाल्टर एलियट। यह कब खोजा गया था? यह खोजा गया था 1850 ईस्वी में खोजा गया था। तो यह कहाँ है? गंजाम, उड़ीसा का जो गंजाम जिला है वही है। इसके खोजकर्ता कौन है? तो वाल्टर एलियट इसके खोजकर्ता है। कब खोजा गया था? 1850 ईस्वी में खोजा गया था। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं।
इसी प्रकार मैंने बताया कि अगला है कलसी, कालसी जिसे लिखा गया है। कालसी कहाँ? उत्तराखंड का जो देहरादून जिला है वहीं कालसी है। इसके खोजकर्ता जो है फॉरेस्ट है, फॉरेस्ट। तो इसके खोजकर्ता कौन है? फॉरेस्ट है। कब खोजा गया था? 1860 ईस्वी में खोजा गया था। तो इसे आप लिख लिख कर याद कर लीजिए, ये परीक्षा के दृष्टिकोण से ये रामबाण साबित होगा आपके लिए। कोई भी एग्जाम आता है तो इससे बेहतर आपको नहीं कहीं मिल सकता। तो ये सबसे बेहतरीन है। ये सब आपको हर एग्जाम में आपको क्वेश्चन देगा, चाहे लो एग्जाम हो चाहे हाई एग्जाम हो, हर एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आपको मिलने मिलते हैं। किताब में भी जल्दी आपको मिल, देखने को नहीं मिलेगा। इसी प्रकार मानसेहरा है। मानसेहरा भी कहाँ है? पाकिस्तान में है। पाकिस्तान का जो हजारा जिला है वही मानसेहरा है ना। तो पाकिस्तान का जो हजारा जिला है वो मानसेहरा है। इसके खोजकर्ता कौन है? कनिंघम कैप्टन ना। तो कनिंघम माने जाते हैं। यह कब खोजा गया था? तो अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में यह खोजा गया था। एर्रगुड़ी कहाँ है? एर्रगुड़ी यह दक्षिण भारत में है, तो कर्नूल जिला में है, कर्नूल जिला। इसके अणघोष जो है माने जाते हैं खोजकर्ता। यह कब खोजा गया था? उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में खोजा गया था। सोपारा जो है, सोपारा कहाँ है? महाराष्ट्र में है। कहाँ है? थाना जिला में है। महाराष्ट्र का जो थाना जिला है, थाना जिला यहाँ लिखना चाहिए था, ये लिख दिए हैं यहाँ ना, ये थाना जिले में है, थाना जिले में है। इसकी खोज कब हुई अभी तक मिला नहीं, और इसका कब खोजा गया और किसने खोज की इसकी जानकारी अभी तक उपलब्ध नहीं हो पाई है। तो ये आठ शिलालेख हैं, बृहद शिलालेख आठ स्थान से मिले हैं, जिस पर लेखों की संख्या कितनी है? तो चौदह है ना। तो आठ स्थान कौन कौन सा है? आठ स्थान आपके सामने याद होने चाहिए कि दो है उड़ीसा में, एक है देहरादून में, दो है पाकिस्तान में, एक है गुजरात में, एक है महाराष्ट्र में, एक है आंध्र प्रदेश में। आपको याद होगा। अब आपको याद हो गया होगा कि गुजरात उड़ीसा में कौन कौन से है, तो धौली और जौगढ़ उड़ीसा में है। कलसी कहाँ है? उत्तराखंड में है। मानसेहरा और शाहबाजगढ़ी पाकिस्तान में है। गिरनार जो है, गिरनार जो है वो कहाँ है? गुजरात में है। और जो सोपारा है कहाँ है? महाराष्ट्र में है। और एर्रगुड़ी जो है वो कहाँ है? दक्षिण भारत में, आंध्र प्रदेश में। तो दक्षिण भारत से खोजा गया जो बृहद शिलालेख है वो कौन सा है? तो वह है एर्रगुड़ी। कहाँ है? आंध्र प्रदेश के कुरनूल जिले में स्थित है। सबसे सुरक्षित अवस्था में खोजा गया बृहद शिलालेख कौन सा है? तो गिरनार शिलालेख है। किसने खोज की, कब खोजा गया, इसका डिटेल आपके सामने उपस्थित है। चलिए आइए देखते हैं।
अगला मैंने आपको बताया कि ये जो आपको याद करने का सबसे बेहतरीन तरीका ये जो आपके सामने दिया गया है, ये फिगर आपके दिमाग में बन गया तो आप कभी भूल नहीं पाएंगे ना, तो भूल नहीं पाएंगे। ये सब बृहद शिलालेख है, जहां जहां आपको मैंने आपको बताया कि ये दोनों उड़ीसा में है। ये जो उड़ीसा में धौली और जौगढ़ है, इस पर लेख संख्या ग्यारह, बारह, तेरह नहीं मिलते, इसके स्थान पर पृथक कलिंग शिलालेख की रचना हुई है ना। इसी प्रकार जो शाहबाजगढ़ी है वहां से लेख संख्या ग्यारह, बारह नहीं मिलता, जबकि धौली और जौगढ़ से लेख संख्या ग्यारह, बारह, तेरह नहीं मिलते। ठीक है, इन सब का डिस्कशन मैंने किया है। चलिए आइए अब देखते हैं, यहां से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, इसके साथ साथ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और क्या पूछा जाता है कि जो बृहद शिलालेख है उस पर कौन कौन सा लेख लिखा गया है, अर्थात चौदह जो लेख हैं वो कौन कौन से पहले पे क्या लिखा गया है, दूसरे पे क्या लिखा गया है, तीसरे पे क्या लिखा गया है। इसके साथ साथ मैं आपको ट्रिक भी बताऊंगा कि याद करने का कैसा तरीका है ना। तो जो चौदह शिलालेख हैं, चौदह शिलालेख में पहले शिलालेख पर क्या है, दूसरे पे क्या है, तीसरे पे क्या है, चौथे पे क्या है, इस पर भी हम डिस्कशन करेंगे। पहले हम डिटेल पढ़ लेते हैं, उसके बाद इसके ट्रिक पर भी अध्ययन करेंगे। तो प-, जो पहला शिलालेख है उसमें क्या है कि पहले शिलालेख में पशुवध की निंदा की गई है। ध्यानपूर्वक सुनेंगे आपको याद हो जाएगा। तो पहले शिलालेख में किसका उल्लेख किया गया है, अर्थात पहले शिलालेख में पशुवध की निंदा की गई है। किसकी? पशुवध की निंदा की गई है। तो पहला शिलालेख किससे संबंधी है? पशुवध की निंदा की गई है। दूसरा शिलालेख कौन सा है? दूसरे शिलालेख में <coughs> मानव चिकित्सा के साथ साथ पशु चिकित्सा का भी उल्लेख किया गया है। तो अर्थात मानव चिकित्सा भी की जाती थी, इसी समय पशु चिकित्सा भी की जाती थी। तो मानव चिकित्सा के साथ साथ पशु चिकित्सा का जो उल्लेख किया गया है किसमें? दूसरे शिलालेख में। और इसी दूसरे शिलालेख में अशोक ने अपने पड़ोसी राज्यों का भी उल्लेख किया है। पड़ोसी राज्य कौन कौन से हैं? तो चोल है, चेर है, पांड्य है, सत्यपुत्र है तथा ताम्रपर्णी है। ताम्रपर्णी का मतलब श्रीलंका। तो दूसरा शिलालेख जिसमें मानव चिकित्सा के साथ साथ पशु चिकित्सा का भी उल्लेख किया गया है, इसी शिलालेख में अशोक ने अपने पड़ोसी राज्यों चोल, चेर, पांड्य, सत्यपुत्र तथा ताम्रपर्णी, ताम्रपर्णी का मतलब श्रीलंका का उल्लेख भी किया है। तो दूसरे शिलालेख में क्या है कि मानव चिकित्सा के साथ साथ पशु चिकित्सा का उल्लेख है, इसी में अशोक ने अपने पड़ोसी राज्यों का भी उल्लेख किया है। तो ये दूसरा शिलालेख। अगला, तीसरा जो शिलालेख है, तीसरे शिलालेख में क्या है? तीसरे शिलालेख में अशोक ने युक्त, रज्जुक और प्रादेशिक तीन प्रमुख अधिकारी थे। कौन से कौन से? एक था युक्त, युक्त नामक अधिकारी था, एक रज्जुक नामक अधिकारी था, तीसरा प्रादेशिक नामक अधिकारी था। युक्त, रज्जुक तथा प्रादेशिक नामक अधिकारी को प्रति पांचवें वर्ष राजकीय दौरा पर जाने का उल्लेख किया है ना। तो अर्थात इनको शासनादेश दिया गया था कि जो युक्त, रज्जुक और प्रादेशिक नामक अधिकारी हो वो प्रति पांचवें वर्ष राज्य का दौरा करेंगे, आदेश दिया गया था इसी शिलालेख के माध्यम से। तो तीसरे शिलालेख में युक्त, रज्जुक तथा प्रादेशिक नामक अधिकारी को प्रति पांचवें वर्ष राजकीय दौरे पर जाने का उल्लेख किया गया है। किसमें? तीसरे शिलालेख। ठीक है, अगला चौथा शिलालेख कौन सा है? चौथा जो शिलालेख है उसमें क्या किया गया है? उसमें उल्लेख किया गया है कि भेरी घोष, भेरी का मतलब होता है युद्ध, युद्ध के स्थान पर धम्म घोष का उल्लेख किया गया है। तो जो चौथा शिलालेख है वो क्या है? भेरी। भेरी का मतलब होता है युद्ध, युद्ध के स्थान पर धम्म घोष का जो उल्लेख किया गया है वो किसमें? चौथे शिलालेख में किया गया है। तो चौथा शिलालेख किससे संबंधित है? कि युद्ध के स्थान पर धम्म घोष की बात कही गई, अर्थात धम्म का मतलब होता है धर्म, धम्म का अर्थ समझने धर्म ना। तो अशोक का धम्म जो है उसकी चर्चा आगे आपको अगले वीडियो में मिलेगा। तो धम्म अर्थात युद्ध के स्थान पर धम्म घोष का उल्लेख किया गया है किसमें? चौथे शिलालेख में। पांचवां शिलालेख बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो परीक्षा के दृष्टिकोण से अति महत्वपूर्ण है। पांचवें शिलालेख में क्या कहा गया है कि पांचवें शिलालेख में धम्म महामात्य की नियुक्ति का उल्लेख किया गया है। धम्म महामात्य की नियुक्ति का, तो धम्म महामात्य की नियुक्ति का उल्लेख किसमें किया गया है? तो आप पांचवें शिलालेख में। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि धम्म महामात्य की नियुक्ति का उल्लेख अशोक ने किस शिलालेख में किया, किस लेख में किया है? तो पांचवें लेख में किया है। तो पांचवें शिलालेख में क्या किया है कि अशोक ने धम्म महामात्य की नियुक्ति का उल्लेख किया है। तो धम्म का प्रचार करने के लिए धम्म महामात्य की नियुक्ति का, अर्थात धम्म महामात्य का मतलब धर्म के प्रचार के लिए जो अधिकारी नियुक्त किए गए थे उसी को कहा जाता है धम्म महामात्य। तो धम्म महामात्य की नियुक्ति का उल्लेख किसमें मिलता है? तो पांचवें शिलालेख में मिलता है। इसी प्रकार अशोक ने छठवें शिलालेख में क्या कहा है? तो छठवें शिलालेख में अशोक ने अपने प्रतिवेदकों को, प्रतिवेदक मतलब एक अधिकारी था, अपने प्रतिवेदकों को आदेश दिया था कि वो प्रजा की भलाई से संबंधित अर्थात जनता की भलाई से संबंधित सभी कार्यों के लिए वह राजा को प्रतिक्षण प्रतिपल सूचित करे। किसमें कहा गया था? छठवें शिलालेख में कहा गया था। छठवें शिलालेख में क्या मिलता है कि उन्होंने अपने प्रतिवेदकों को आदेश दिया था कि जनता की भलाई से संबंधित कार्यों के लिए हर समय सूचित करे, चाहे वो राजा किसी भी हो, चाहे राजा अंतःपुर में ही क्यों न हो, अगर जनता से संबंधित कोई कार्य है तो राजा से प्रादेशिक मिल सकता है। तो जनता के से किसी भी जनता की भलाई से संबंधित कोई भी सूचना हर समय राजा को पहुंचनी चाहिए, ये आदेश दिया था किसने? अशोक ने। किसमें उल्लेख है? छठवें में। <coughs> अगला सातवां शिलालेख क्या है? सातवें शिलालेख में अशोक ने सभी धर्मों की सात, सभी धर्मों के लोगों को सभी स्थान पर निवास करने की स्वतंत्रता दी थी कि अगर कोई भी धर्म का कोई भी संप्रदाय के लोग हों कहीं भी रह सकते हैं। तो जो सातवां शिलालेख है वो उसमें क्या किया गया था? सभी धर्मों एवं संप्रदाय को लोगों को सभी जगह निवास करने की स्वतंत्रता का उल्लेख किया गया था। अर्थात सभी धर्म चाहे जिस धर्म के हों वो सभी स्थानों पर निवास कर सकते हैं। इसका उल्लेख किसमें किया गया है? तो सातवें शिलालेख में किया गया है। आठवां शिलालेख में क्या किया गया है? आठवें शिलालेख में बोध गया से धम्म यात्रा शुरू करने का उल्लेख किया गया है। तो बोध गया से धम्म यात्रा शुरू करने का उल्लेख अशोक ने किया है किसमें? आठवें शिलालेख में। कब? अर्थात राज्याभिषेक के दसवें वर्ष। राज्याभिषेक के दसवें वर्ष क्या किया गया है? बोध गया से धम्म यात्रा शुरू करने का उल्लेख किया गया है। किसमें? आठवें शिलालेख में। इसी प्रकार नौवां शिलालेख किससे संबंधित है? तो नौवें शिलालेख में सभी धर्मों के मंगलाचरण की आलोचना की गई है और धम्म मंगलाचरण का सर्वश्रेष्ठ घोषित किया गया है। किसमें? नौवें शिलालेख में। तो सभी धर्मों के मंगलाचरण की आलोचना की गई है और धम्म मंगलाचरण का क्या किया गया है? सर्वश्रेष्ठ घोषित किया गया है। किसमें? नौवें शिलालेख। दसवां शिलालेख किससे? यश और कीर्ति की निंदा की गई है और धम्म नीति की श्रेष्ठता पर विचार व्यक्त किया गया है। ये दोनों धर्म से संबंधित है। इसी प्रकार ग्यारहवां शिलालेख क्या है? ग्यारहवें शिलालेख में धम्मदान की सर्वश्रेष्ठ बताया गया है। किसमें? धम्मदान को सर्वश्रेष्ठ किसमें बताया गया है? तो ग्यारहवें शिलालेख में बताया गया है। बारहवां शिलालेख किससे संबंधित है? तो बारहवें शिलालेख में सभी धर्मों के सार वृद्धि की कामना की गई है। ये इंपॉर्टेंट है। तो सभी धर्मों के सार वृद्धि की कामना किसमें की गई है? तो बारहवें शिलालेख में की गई है।
और बारहवें शिलालेख में ही स्त्री महामात्य की नियुक्ति का उल्लेख किया गया है। तो स्त्री महामात्य आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, स्त्री महामात्य की नियुक्ति का उल्लेख किस शिलालेख में है? तो बारहवें शिलालेख में ही है। और इसी शिलालेख में सभी धर्मों के सार वृद्धि की कामना की गई है कि जैसे हमारा धर्म का प्रचार प्रसार हो, उसी प्रकार अन्य धर्मों का भी प्रचार प्रसार हो, अन्य धर्म भी अपना विकास करे। इसकी बात किसमें की गई है? बारहवें शिलालेख में। तेरहवां शिलालेख सबसे बड़ा शिलालेख है, सबसे बड़ा बड़ा शिलालेख। इसमें क्या किया गया है? इसमें कलिंग युद्ध का उल्लेख किया गया है। तो तेरहवां शिलालेख सबसे इंपॉर्टेंट है, जो परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत बार एग्जाम चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो क्वेश्चन पूछा जाता है कि अशोक का सबसे बड़ा शिलालेख कौन सा है, तो तेरहवां शिलालेख है। तो तेरहवां शिलालेख सबसे बड़ा है और इसमें किसका उल्लेख किया गया है? कलिंग युद्ध का उल्लेख किया गया है ना, कलिंग युद्ध। यह युद्ध कब हुआ था? तीन सौ इकसठ ईसा पूर्व में यह युद्ध हुआ था। इसी अभिलेख से जानकारी मिलती है। तो इसी अभिलेख से जानकारी मिलती है तेरहवें शिलालेख से कि अशोक ने तीन सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग में युद्ध किया। इस युद्ध में भारी नरसंहार हुआ और भारी नरसंहार को देखते हुए अशोक का हृदय परिवर्तित हो गया, द्रवित हो गया और उसने भेर घोष के स्थान पर धम्म घोष को अपना लिया, अर्थात कभी युद्ध न करने का की प्रतिज्ञा की और वहीं से उसके बीच हृदय में परिवर्तन हो गया। तो हृदय परिवर्तन जो हुआ किसका उल्लेख किसमें है? तो तेरहवें शिलालेख में। अर्थात कब यह कलिंग युद्ध हुआ था? तो तीन सौ इकसठ ईसा पूर्व में यह युद्ध हुआ था। यह इसी शिलालेख में अशोक के हृदय परिवर्तन की बात कही गई है। एक चीज और मिलता है इसी शिलालेख में, अशोक ने आटविक जनजातियों को सैन्य भरी धमकी दी है। आटविक मतलब होता है जंगली जातियों को सैन्य भरी धमकी भी दी है। किसमें? तेरहवें शिलालेख में ही। तो तेरहवें शिलालेख में क्या कही गई है कि तेरहवें शिलालेख में आठविक राजाओं को अर्थात जंगली राजाओं को सैन्य धमकी भी दी गई है। तो आप ध्यान दीजिए कि आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है किस शिलालेख में अशोक ने आटविक आटविक जातियों, आटविक राजाओं को सैन्य भरी धमकी दी है, तो किसको? अर्थात तेरहवें शिलालेख। चौदहवां शिलालेख और अंतिम शिलालेख है। इस लेख में समस्त अभिलेखों का उपसंहार स्वरूप लिखा गया है और यह जो है इसे क्या कहा जाता है, इसे धम्म लिपि की संज्ञा भी दी जाती है। चौदहवें शिलालेख को क्या कहा जाता है, धम्म लिपि की संज्ञा दी जाती है। इसमें यह कहा गया है कि हमारे द्वारा कोई त्रुटि नहीं की गई है, जो कुछ त्रुटि की गई है वह की गई है लिपिक के द्वारा। अगर किसी तरह की त्रुटि होती है तो इसके लिए जो लेखक है वो जिम्मेदार है। तो ये बातें कही गई है किसमें, चौदहवें शिलालेख में। तो चौदहवें शिलालेख जो है अभिलेखों के उपसंहार स्वरूप लिखा गया है और इसमें इसे क्या कहा जाता है, इसे धम्म लिपि की संज्ञा दी जाती है। तो ये अशोक के चौदह के चौदह शिलालेख है ना। तो चौदह शिलालेखों में मैं एक बार रिपीट कर देता हूं क्योंकि बहुत बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो चौदह शिलालेखों में पहले शिलालेख में पशुवध की निंदा की गई है, दूसरे में पशु मानव चिकित्सा के साथ साथ पशु चिकित्सा का उल्लेख किया गया है। इसी में अशोक ने अपने पड़ोसी राज्यों चोल, चेर, पांड, सत्यपुत्र तथा ताम्रपर्णी का उल्लेख किया है। तीसरे शिलालेख में अशोक ने युक्त, रज्जुक तथा प्रादेशिक नामक अधिकारी को प्रति पांचवें वर्ष राजकीय दौरा पर जाने का उल्लेख किया है, आदेश दिया है। चौथा जो शिलालेख है उसमें भेरी घोष के स्थान पर धम्म घोष का उल्लेख किया गया है। पांचवा जो शिलालेख है उसमें धम्म के प्रचार प्रसार के लिए धम्म महामात्य की नियुक्ति का उल्लेख किया गया है। छठवें शिलालेख में अशोक ने अपने प्रतिवेदकों को आदेश दिया था कि वो जनता की भलाई से संबंधित किसी कार्य के लिए राजा को हर समय सूचित करे। इस किसमें है, छठवें शिलालेख में है। सातवें शिलालेख में क्या किया, सभी धर्मों के एवं संप्रदाय को लोगों को सभी स्थानों पर निवास करने की छूट प्रदान की गई है। आठवें शिलालेख में इस धम्म यात्रा शुरू करने का उल्लेख किया गया है। कहां से, बोध गया से, अर्थात राज्याभिषेक के दसवें वर्ष बोध गया से धम्म यात्रा शुरू करने का उल्लेख किया गया है। जो नौवां अभिलेख है वो शिष्टाचार से संबंधित है। इसमें सभी धर्मों के मंगलाचरण की आलोचना की गई है और धम्म मंगलाचरण का सर्वश्रेष्ठ घोषित किया गया है। दसवां जो लेख है उसमें यश कीर्ति की निंदा की गई है और धम्म की श्रेष्ठता पर विचार किया गया है, व्यक्त किया गया है। ग्यारहवां शिलालेख जो है धम्मदान की श्रेष्ठता बताई गई है। बारहवें शिलालेख में सभी धर्मों की सार वृद्धि की कामना की गई है और इसी बारहवें शिलालेख में स्त्री महामात्य की नियुक्ति का उल्लेख किया गया है। स्त्री महामात्य का मतलब होता है कि स्त्रियों के लिए अधिकारी, स्त्री अधिकारी।
तेरहवां शिलालेख जो सबसे बड़ा है, जिसमें किसका उल्लेख किया गया है? कलिंग युद्ध का उल्लेख किया गया है। किसमें? तेरहवें शिलालेख में। इसी शिलालेख में यह बताया गया है कि कलिंग शिलालेख में भारी नरसंहार हुआ, जिसके तहत अशोक का हृदय परिवर्तित हो गया और सदैव सदैव के लिए इसी युद्ध के पश्चात युद्ध की नीति त्याग दी थी ना। लेकिन इसी शिलालेख में एक और उल्लेख मिलता है कि अशोक ने आटविक जातियों अर्थात जंगली जातियों को सैन्य भरी धमकी भी दी है। चौदहवां शिलालेख जो है उपसंहार के स्वरूप लिखा गया है, जिसे क्या कहा जाता है? जिसे धम्मलिपि की संज्ञा दी जाती है। तो ये सब कैसे हैं? चौदह शिलालेख हैं, ठीक है, इसी से संबंधित। अब आइए कुछ जो है आपको ट्रिक भी बता देते हैं। जैसे ट्रिक की चर्चा होती है तो कुछ ट्रिकों की भी चर्चा कर लेते हैं। जैसे ट्रिक पे बात करते हैं तो ट्रिक में हम एक चर्चा करते हैं कि जैसे चौदह जो सात आठ स्थान से मिले हैं बृहद शिलालेख, उसके लिए कौन सा ट्रिक है? तो आठ स्थान है, इसके लिए शाम को जो सोए वो गधो होत हैं, यह कौन सा है? यह जो है ट्रिक है। तो ये क्या है? शाम को, शाम को का जो सोए सोए वो क्या है? वो गधो होत है, वो गधो होत हैं। इसमें देखिए इसका ट्रिक ऐसे ही बनाया गया है, कोई इसमें जैसे शाम का मतलब क्या होता है? पहला शाम का मतलब होगा, स का मतलब होगा शाहबाज गढ़ी। क्या होगा? शाहबाज गढ़ी ना, शाहबाज गढ़ी हो गया। म का मतलब क्या होता है? मानसेहरा। म का मतलब क्या होगा? मानसेहरा, मान सेहरा, सेहरा। का का मतलब क्या होगा? कालसी, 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 कालसी ना। इसी प्रकार जौ का मतलब क्या होगा? जौ का मतलब होगा जौगढ़। क्या होगा? जौगढ़, जौगढ़ ना। सो का मतलब होगा सोपारा। क्या होगा? सोपारा। सो का मतलब क्या होगा? तो सो का मतलब होगा सोपारा। सो का मतलब होगा सोपारा।
सोपारा ना, सोपारा। ए का मतलब होगा एर्रगुड़ी, एर गुड़ी, गुड़ी, एर्रगुड़ी ना। तो ये कितना हो गया? दो तीन चार पांच छह ना। इसी प्रकार अगला कौन होता है? ग। ग का मतलब होगा गिरिनार। हम नाम से चलते हैं, गिरनार, गिरनार होगा ना। इसके साथ साथ और कौन सा बचा? अर्थात हम देखते हैं सुपारा, इसके साथ साथ एर्रगुड़ी, एर्रगुड़ी हो गया। तो जौगढ़ हो गया धौली, धौली, ये कौन सा होगा? धौली, धौली, ये है धौली, धौली ना। ये आठ स्थान है। तो शाम का जो सोए वो गधो होत है ना। तो सा का मतलब होगा शाहबाजगढ़ी, माँ का मतलब होगा मानसेहरा, का का मतलब कलसी, जो का मतलब जौगढ़, सो का मतलब सोपारा, ए का मतलब एरगुड़ी, ग का मतलब गिरिनार और धो का मतलब धौली। ये कैसे है? आठ स्थान है जहां से कितने शिलालेख मिले हैं? चौदह के चौदह शिलालेख मिले हैं। तो ये आठ स्थान है जिसका ट्रिक आपके सामने है। ये ट्रिक इसलिए बताई जाती है आपको, जब चीजें आती रहती हैं तब तो ट्रिक काम करता है, नहीं तो ट्रिक नहीं काम करता। तो ये अगर आपको आठ स्थान एक बार पढ़े हैं तो इसको शाम का जो सोए वो गधो होता है, तो इसका मतलब ये आपके सामने ट्रिक है कि सा का मतलब शाहबाजगढ़ी, म का मतलब मानसेहरा, का का मतलब कलसी, जो का मतलब जौगढ़, सो का मतलब सोपारा, ए का मतलब एर्रगुड़ी, ग का मतलब गिरिनार और धो का मतलब धौली। ये आठ स्थान है, तीन दो पांच तीन आठ, ठीक है। ये सब किसके बारे में है? ये आठ स्थानों के बारे में पूछा गया है, बताया गया है। इसके साथ साथ और कुछ ट्रिक है, जैसे एक और ट्रिक है जिसमें चौदह के चौदह शिलालेख का उल्लेख किया गया है, वह पंचीदा धनी जाति है, आती है। पंचीदा, पन क्या है, आइए देखते हैं। एक और ट्रिक है आपके सामने, आपके सामने एक और ट्रिक है। ट्रिक कौन सा है कि पंचीदा धनी जाति है, सिप्रा धनिक बनाती है। तो कौन सा पंचीदा, पंचीदा धनी जाति है। क्या है? पंचीदा धनी, सॉरी, आती है, आती है, पंचीदा धनी आती है। कौन सा? आइए देखते हैं। पंचीदा धनी आती है, आती है, पंचीदा धनी आती है। और इसी प्रकार सिप्रा धनिक बनाती है, सिप्रा, सिप्रा धनी बनाती है। ये भी ट्रिक है। पंचीदा का मतलब होता है, पंचीदा प का मतलब क्या होगा? तो प का मतलब क्या होगा, ये एक एक पर हम डिस्कशन करें तो ज्यादा बेहतर होगा। प का मतलब क्या होगा कि पहला जो है वो क्या है, पहला जो आपके साथ साथ दिया गया है जिसका नाम है पंचीदा, पंचीदा ना, तो पंचीदा में प शब्द लीजिए, प, प का मतलब होगा कि पशु वध की निंदा। क्या है? पशु वध की निंदा, की निंदा ये किसमें की गई है? पहला शिलालेख है पशुवध की निंदा। दूसरा शिलालेख क्या है? च का मतलब क्या होगा? च अर्थात चिकित्सा का उल्लेख। किसमें? चिकित्सा, चिकित्सा का उल्लेख, का उल्लेख, उल्लेख। च का मतलब क्या होगा? चिकित्सा का उल्लेख दूसरे में किया गया है। तो चिकित्सा में किसका उल्लेख किया गया है? अर्थात मानव चिकित्सा तथा पशु चिकित्सा का उल्लेख किया गया है। द का मतलब क्या होगा? द, द का मतलब होगा यहां कि दौरे पर जाने का उल्लेख है। किसमें? द का मतलब होगा दौरे पर जाने का उल्लेख, दौरे पर, पर जाने का उल्लेख, जाने का उल्लेख। दौरे पर जाने का उल्लेख किसमें है? तो दौरे पर जाने का उल्लेख किसमें है? तीसरे शिलालेख में। अभी मैं अलग-अलग लिख देता हूं। अगला जो आपके सामने है वह है कौन सा? ध। ध का मतलब चौथा होगा। ध का मतलब होगा कि भेर घोष के स्थान पे धम्म घोष का उल्लेख। तो धम्म, घोष का उल्लेख, घोष का उल्लेख किया गया है। तो धम्म घोष का उल्लेख किसमें मिलता है? तो चौथे में मिलता है ना। नी का मतलब होता है नियुक्ति, नी का मतलब क्या होगा? नियुक्ति का उल्लेख है, नियुक्ति, नियुक्ति का उल्लेख, नियुक्ति का उल्लेख, का उल्लेख, नियुक्ति का उल्लेख का मतलब इसमें धम्म महामात्य की नियुक्ति का उल्लेख किया गया था, तो इसीलिए इस पे नियुक्ति का उल्लेख है। अगला कौन सा है? अगला आपके सामने आता है आति है। आत की का मतलब होता है आत्मनियंत्रण की बात कही गई है छठवें में। तो आत्म नियंत्रण, नियंत्रण छठवें में आत्म प्रतिवेदकों को निर्देश दिया गया है, उसमें आत्मनियंत्रण की भी बात कही गई है। तो आत्मनियंत्रण का उल्लेख किया गया है किसमें? छठवें शिलालेख में। तो आत्मनियंत्रण का उल्लेख किसमें किया गया है? छठवें शिलालेख में। आत्मनियंत्रण की क्या की गई है? आत्मनियंत्रण की शिक्षा दी गई है, शिक्षा। तो छठवें शिलालेख में आत्मनियंत्रण की शिक्षा दी गई है। इसी प्रकार जो सतवां शिलालेख है आति है। आत का मतलब होता है तीर्थ यात्रा का उल्लेख। तो तीर्थ यात्रा का उल्लेख, यात्रा का उल्लेख किया गया है, तीर्थ यात्रा का उल्लेख। तो तीर्थ यात्रा का उल्लेख दो अभिलेखों में मिलता है, एक सातवां व आठवें, आठवें लेख में। तो सातवां और आठवां किसमें? आति से संबंधित है, ठीक है, तो आति से संबंधित। सिप्रा, सिप्रा की चर्चा होती है तो सिप्रा में दो शब्द हैं, एक सी और दूसरा प्रा। सी का जो उल्लेख मिलता है वह शिष्टाचार से संबंधित है। इसमें किसका? शिष्टाचार का उल्लेख किया गया है। तो शिष्टाचार, शिष्टाचार का उल्लेख किसमें किया गया है? शिष्टाचार का उल्लेख, तो शिष्टाचार का उल्लेख किसमें किया गया है? नौवें में किया गया है। ये किससे संबंधित है? नौवें शिलालेख में किया गया है। जो दसवां शिलालेख है उसमें प्रजा के हितों की बात कही गई है। किसमें? दसवां जो शिलालेख है उसमें प्रजा के हितों की बात कही गई, प्रजा के हितों की बात कही गई, हितों से संबंधित है, से संबंधित, संबंधित है। तो प्रजा के हितों से संबंधित कौन सा है? <coughs> तो दसवां शिलालेख है।
इसी प्रकार जो ग्यारहवां शिलालेख है, ग्यारहवां शिलालेख धनी बनाती है, तो जो दर ग्यारहवां शिलालेख है उसमें धम्म की व्याख्या की गई है। किसमें? धम्म की व्याख्या किसमें की गई है? तो इसमें धम्म की व्याख्या की गई, धम्म की व्याख्या कि धम्म की व्याख्या किसमें की गई है? तो धम्म की व्याख्या जो की गई है ग्यारहवें शिलालेख में की गई है। इसी प्रकार जो नी का मतलब यहां होगा, अर्थात जो बारहवां शिलालेख है, बारहवां शिलालेख, बारहवें शिलालेख में स्त्री महामात्य की नियुक्ति का उल्लेख किया गया है। किसमें? स्त्री महामात्य की नियुक्ति का उल्लेख किया गया है। स्त्री महामात्य की नियुक्ति का उल्लेख किया गया है। किसमें? नियुक्ति का उल्लेख किसमें किया गया है? बारहवें शिलालेख में ना। इसी के साथ ही जो बनाती है, ब का मतलब होता है बनाती, अर्थात कलिंग युद्ध से संबंधित है। तेरहवां शिलालेख किसमें? कलिंग, कलिंग युद्ध से संबंधित है, युद्ध से संबंधित है कलिंग युद्ध। बनाती है का मतलब कलिंग युद्ध से संबंधित है। इसी प्रकार युद्ध धनिक, सॉरी एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड का समय दीजिए, यहां थोड़ा सा चलिए, यहां है धनिक बनाती है ना, तो क का मतलब यहां किसका उल्लेख किया गया है? कलिंग का उल्लेख किया गया है, कलिंग, कलिंग युद्ध का उल्लेख, युद्ध का उल्लेख किया गया है। तो किसमें? तेरहवें शिलालेख में कलिंग युद्ध का उल्लेख किया गया है। और जो बनाती है, बनाती है का मतलब क्या होता है? तो बनाती है का मतलब धार्मिक जीवन व्यतीत करने का उल्लेख जो है ना, धार्मिक जीवन, धार्मिक जीवन व्यतीत करने का उल्लेख, जीवन व्यतीत करने का उल्लेख किसमें किया गया है? तो व्यतीत करने का उल्लेख किसमें किया गया है? चौदहवीं में। तो पहला शिलालेख कौन सा संबंधित है? तो पहला शिलालेख ये है, पहला हो गया। दूसरा शिलालेख का संबंध किससे है? तो दूसरे शिलालेख का संबंध इससे है। तीसरा शिलालेख से संबंधित कौन है? तो तीसरा शिलालेख का संबंध इससे है। चौथा शिलालेख का संबंध किससे है? तो चौथे शिलालेख का उल्लेख किसमें है? चौथा में है। पांचवें शिलालेख का संबंध किससे है? तो पांचवें शिलालेख का संबंध इससे है। छठवें शिलालेख का आत्मनियंत्रण की बात कही गई है तो किसमें है? इसमें है, छठवें में, छठवां है।
सतवें का उल्लेख किसमें किया गया है? तो सतवें का उल्लेख किसमें किया गया है? सतवां आठवां ये है। नौवें का उल्लेख किसमें है? ये कौन सा है? नौवां है ना। दसवें का उल्लेख किसमें किया गया है? तो दसवें का जो उल्लेख किया गया है वो इसमें है। दसवां, दसवां कौन सा है? ये है दसवां ना। ग्यारहवां कहाँ कौन सा है? तो ग्यारहवें में, ग्यारहवें में धम्म की व्याख्या की गई है, ये ग्यारहवां है। ये कौन सा है? ग्यारहवां, ग्यारहवां ये है। बारहवां कौन सा है? तो बारहवां में, बारहवां में <clears throat> कौन सा है? स्त्री महामात्य की नियुक्ति का उल्लेख किया गया है, तो किसमें? बारहवें में किया गया है। तेरहवां कौन सा है? तो तेरहवां ये है, तेरहवां शिलालेख है, तेरहवां शिलालेख किसमें है। चौदहवां कौन सा है? तो चौदहवां में धार्मिक जीवन व्यतीत करने की बात कही गई है, तो चौदहवां ये है। तो इस प्रकार चौदह शिलालेख है जिसका ट्रिक आपके सामने है। तो आपको चाहे जिस तरीके से आपको याद हो सके वो, वो याद कर सकते हैं। बस आज के लिए इतना ही। अगले सेशन में हम मुलाकात करते हैं तो और अच्छे ट्रिक के साथ और अच्छे सेशन में हम मुलाकात करेंगे। तब तक जितने बंधु जुड़े हुए हैं सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।